अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आप सबकी दुआओं से मैं भी ठीक हूँ। और सुबह का टाइम था और संडे मॉर्निंग रूटीन बिल्कुल सिंपल सा हमने जो है ना ब्रेकफास्ट किया, क्योंकि दिन को मैंने बच्चों को बहुत कुछ आज खिलाना था, तो मैंने कहा आज ब्रेकफास्ट जो है ना इनको हल्का फुल्का करवा दूँ। और मेरा दिल था ना आज मैं इनको आलू के पराठे बना के दूँ, पर मेरे बच्चों ने मना ही कर दिया। मेरा भी दिल था, फिर बंदा अपने लिए किधर बनाता है। तो खैर साफ़ सुथरा किचन तो आप रोज़ देखते हैं। आज मेरी हेल्पर की तबीयत काफ़ी ख़राब थी, तो आज मैं आपको थोड़ा सा गंदे किचन का भी ना विज़िट करा देती हूँ। तो मैंने कहा बाजी आप थोड़ा सा हेल्प करा दें मुझे, बाकी किचन का मैं संभाल लूँगी, मैं आज आपकी हेल्प कर देती हूँ। तो खैर वो जो ना उन्होंने सफाइयाँ वगैरह की और मैंने सारे बर्तन जो फ्रिज से भी निकाल लिए थे। मैं फिर जब सफाई करूँ ना तो फिर आपको पता है फिर कोने कोने चप्पा चप्पा जो है ना वो <laughs> करती हूँ। तो फिर मैंने जो है ना फ्रिज खाली कर लिया था, सारे बर्तन वगैरह निकाल लिए थे। और जब ज़्यादा बर्तन हो ना तो मैं अपने जो ये डबल सिंक को इस तरह से यूज़ करती हूँ। बड़े बड़े बर्तन जो है ना बाहर रखा ही थी, मैं वहाँ बैठ के अच्छे से मांजूँगी, और जो छोटे छोटे बर्तन थे ना वो किचन में ही मैंने वॉश कर लिए। अच्छा मैं आपको एक ट्रिक बताती हूँ किचन जल्दी साफ़ करने का। ऐसे आप अगर बर्तन जो है ना साथ साथ धो के एक टोकरी रख के उसमें रख के थोड़ी देर के लिए बाहर रखा है ना, जब तक सूखते तब तक आप पूरा किचन इतना प्यारा साफ़ कर लेंगे ना, और बर्तन भी सूख जाएंगे धूप से अच्छी तरह से। और फिर आके इनको जो है ना आप अपने जहाँ जहाँ बर्तन लगते हैं वहाँ सेट कर लें, तो आप फ़ौरन से काम ख़त्म कर सकते हैं। दूसरा ये कि किचन भी जल्दी साफ़ हो जाता है। तो आज मैंने कुछ ऐसे ही किया। आज क्या मैं ऐसे ही करती हूँ, जब ज़्यादा बर्तन हो तो, वैसे अगर थोड़े हो तो फिर वो यहाँ इसी सिंक के अंदर ही सूख जाते हैं। तो सारे बर्तन वगैरह साफ़ कर लिए थे और बच्चों को फिर जो है ना किचन साफ़ करके उनको भी नहलाया था। और मुझे ना कमेंट्स आ रहे थे कि आप ही में हम ना आपके व्लॉग्स के एडिक्ट हो रहे हैं, मतलब बहुत ज़्यादा आपके व्लॉग्स पसंद आ रहे हैं। तो मैं thank you आप लोगों का कि इतना प्यार दिखाने के लिए, इतना सब कुछ, इतने अच्छे अच्छे कमेंट्स करने के लिए। अभी तक मेरी वीडियो पे नेगेटिव कमेंट नहीं आया, पता नहीं कब आ जाएगा। आ, मतलब इतनी ज़्यादा वीडियो वायरल नहीं हुई, मतलब जब बहुत ज़्यादा वायरल होगी तब आएगा, अल्लाह ना करे आए, क्योंकि इस आ, ऐसी बातें सुन के ना दिल को थोड़ी सी तकलीफ़ होती है। बंदा सुकून के लिए यूट्यूब पे आ रहा होता है, मतलब कोई बंदा आ, काम करे, थोड़ा सा इधर उधर ध्यान जाए, पर यहाँ पे भी जो है ना आपको टेंशन देने वाले बहुत मिल जाते हैं। खैर ज़िंदगी का हिस्सा है ना ये लोग भी, अच्छे भी और इस तरह से भी। तो बर्दाश्त कर लेंगे, करें तो सही <laughs> कमेंट। अच्छा जी, चलें उसके बाद ना आ, क्या बता रही थी मैं आपको कि वो सब कह रहे थे कि आप ही हम आपके व्लॉग्स के एडिक्ट हो रहे हैं, तो किस चीज़ के हो रहे हैं? तो मैं तो यही कहूँगी कि मेरी बातों से, दूसरा मेरी रूटीन से। अब जब मैं देखती हूँ ना कि लोग और मेरी जो यूट्यूब फैमिली है वो मेरे से इतना ज़्यादा सीख रही है, तो मैं क्या करती हूँ, मैं अपने आप को थोड़ा सा और चेंज करती हूँ। जहाँ जहाँ मुझे अपनी कमी लग रही होती है ना, मैं वहाँ अपने आप को चेंज कर लेती हूँ थोड़ा सा, क्योंकि जितना हम रियल होंगे ना उतने ही हम जो है ना अल्लाह ताला की नज़र में भी और सबकी नज़रों में भी अच्छे होंगे। अगर हम फ़ेक हैं, मतलब कर रहे हम कुछ होते हैं यूट्यूब पे कैमरा ऑन करके हम कुछ कर रहे होते हैं ना, तो मुझे इस चीज़ में सुकून बिल्कुल भी नहीं है। मैं वो चीज़ शेयर करती हूँ जो रियलिटी है, मतलब जो मैं काम कर रही हूँ वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। जो नहीं कर रही होती तो उसको मैं फ़ेकली जो है ना आप लोगों के साथ शेयर नहीं करती। दूसरा ये कि आप लोगों के साथ शेयर कर कर के ना कुछ मुझे भी टिप्स मिलती हैं जो आप लोग मेरे साथ शेयर करते हो और कुछ मैं आपको देती हूँ, तो इस तरह से निज़ाम अच्छा चल रहा है। बहुत कुछ सीखा है व्लॉगिंग से और व्लॉग करने से, आप लोग के कमेंट से। जब आप लोग कमेंट करते हैं कि आप ये ऐसे नहीं ऐसे करें या ये आप कैसे करती हैं, तो बड़ी खुशी होती है मुझे। तो मैं यही कहती हूँ ना कि अगर आप किसी को कुछ सिखा रहे हैं ना तो ख़ुद को परफेक्ट करना बहुत ज़रूरी है। अच्छा, इंसान के अंदर परफेक्शन तो आ नहीं सकती क्योंकि अल्लाह ताला ने इंसान को बनाया ही ऐसे है। हर इंसान में कुछ ना कुछ ऐसा रह जाता है, हर इंसान परफेक्ट नहीं होता और हर टाइम परफेक्ट भी नहीं होता। कब हम मेरी ज़िंदगी अब ये बिल्कुल परफेक्ट तो नहीं है ना, जैसे ये किचन बिल्कुल नीट क्लीन हो गया है, तो मैंने आपको गंदा किचन भी दिखाया कि वो कैसे होता है और साफ़ कैसे होता है। हर चीज़ गंदी होती है तो हम साफ़ करते हैं ना, तो हर इंसान परफेक्ट नहीं हो सकता, बस आ, कोशिश करनी चाहिए। और इस चीज़ की भी कोशिश करनी चाहिए कि अगर आपसे कोई कुछ सीख रहा है ना तो आप पहले ख़ुद रियल हों। जब हम फ़ेक होंगे ना, फ़ेकली हम यहाँ यूट्यूब पे तो वो कर लेंगे पर हमारे दिल को सुकून नहीं होगा। तो मैं चाहती हूँ कि मैं वो काम करूँ जो मैं ख़ुद करती हूँ और फिर मैं आप लोग को बताऊँ अच्छा मैं ये करती हूँ। उसके बाद जो है ना सारा किचन साफ़ करके जितने भी डस्टिंग वाले कपड़े थे ना, मैंने गर्म कपड़े में गर्म पानी में भिगो के रख दिए थे, साथ सर्फ डाल दिया था। अच्छा, मेरी अम्मी की जो अम्मी आई हुई थी, मेरी सा अम्मी सास की, मेरे हस्बैंड की नानी, तो फिर उनके लिए कहवा बना लिया था मैंने लेमन ग्रास का। उसके अंदर थोड़ी सी पत्ती डाल के, थोड़ी सी चीनी डाल के, थोड़ा सा पुदीना डाल के जो है ना रख दिया था। कैंची जो है ना, कैंची के बड़े रोले होते हैं, कैंची जो है ना मैं यहाँ पे रखती थी तो मुझे याद है यहाँ से कोई उठा लेगा <laughs> फिर मैं ढूंढती रह जाऊँगी। तो फ्रिज के पीछे मैंने एक हुक लगाई हुई है, चोरी वाली, वो जो कहते हैं ना खुफिया हुक, वो जो है ना लगाई हुई है, तो वहाँ पे मैं कैंची रख देती हूँ, किसी को पता भी नहीं चलता कैंची इधर पड़ी हुई है। तो <laughs> ये मेरा एक सीक्रेट है किचन का।
तो उसके बाद जो है ना मैंने दिन का टाइम हो गया था, बच्चों को नहला के उनको बिठाया साफ़ सुथरा करके। फिर मैंने आज उनको स्पेशल ट्रीट देनी थी। मैंने कहा था आज आपको लोगों को ना बर्गर मंगवा के दूँगी, साथ ही मैं आप लोग के लिए एक शावरमा बनाऊँगी। लोडेड शावरमा बना रही हूँ मैं यहाँ पे, चिकन मैरिनेट कर रही हूँ, बस सिंपल सी चीज़ें डाल दी हैं जितनी मेरी यहाँ मसाला जार्स में पड़ी हुई है, कोई एक्स्ट्रा चीज़ नहीं डाली, दही डाला है थोड़ा सा। तो मेरे बेटे की ना आज बर्थडे है और सब लोग उसको लाजमी विश करना, उसको बड़ी खुशी होती है। आज भी मेरे स्टेटस, मेरी व्हाट्सएप स्टेटस पे देख रहा था कि मुझे किस किस ने विश किया ना, फिर कह रहा था मामा जी आपने टिकटॉक पे भी लगाया, फिर मुझे किस किस ने विश किया। तो प्लीज़ सब जो है ना मेरे बेटे को लाजमी विश करना, फिर मैं उसको दिखाऊंगी कि किस किस ने उसको विश किया। तो आज वो माशाल्लाह से आठ साल का हुआ है और बस टू टू मंथ्स के बाद ना हमारी शादी को नौ साल हो जाएंगे अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह से। वक्त का पता ही नहीं चलता कब गुज़र गया और बस गुज़र रहा है अल्हम्दुलिल्लाह से, बहुत अच्छा गुज़र रहा है। अच्छा, यहाँ पे ना मैंने जो शावरमा बनाऊँगी ना उसका मैं रैप्स जो होते हैं, सॉरी शावरमा नहीं बना रही मैं, रैप्स बना रही हूँ। हाँ, वो मैं उसका जो है ना डो बना रही हूँ उसकी। तो मैदा ले लिया, उसके अंदर थोड़ा सा वीट फ्लोर ऐड किया है। उसके बाद अगर आप चाहें तो दूध के साथ गूंद सकते हैं, अदरवाइज़ इसमें थोड़ा सा दूध वाला पाउडर ऐड कर दें। और मेरे पास नहीं था पर मुझे दूध के साथ गूंदना चाहिए था, याद नहीं रही। उसके बाद ऑलिव ऑयल डाला, उसको अच्छी तरह से गूंद लिया, इतना अच्छा कि मक्खन के पेड़े की तरह जो है ना सॉफ्ट हो जाए आपकी डो। उसके बाद जो चिकन मैरिनेट किया था ना उसको मैं फ्राई कर लूँगी। अच्छा, यहाँ पे फ्राई जब करती हूँ ना मैं, उसके ऊपर मैं एक ढक्कन रख देती हूँ, जिसकी वजह से स्टीम भी हो जाता है साथ साथ, बहुत ही मज़े का जो है ना चिकन हमारा रेडी हो जाता है। अच्छा जी, उसके बाद पेड़े मैंने बना लिए थे। देखिए इतने मज़े की डो बनी थी क्योंकि मैंने उसको गूंदा अच्छी तरह से था। तो अब उसको जो है ना रोटी बना लूँगी मैं, साथ ही फ्राइज़ जो है ना पोटैटो फ्राइज़ वो भी बना रही थी मैं, क्योंकि इसके अंदर मैं फ्राइज़ भी डालूँगी और बहुत ही मज़े का बनेगा। संडे को ना बच्चों का स्पेशल बनाना चाहिए, सारे काम छोड़ के, सारे कुछ छोड़ के जो है ना संडे बच्चों का स्पेशल बनाना चाहिए। मैंने जो है ना कपड़े वगैरह सैटरडे को ही वॉश कर लिए थे सारे, और सैटरडे को ही मैंने और अम्मी ने संभाल दिए थे, क्योंकि संडे बच्चों का होता है, बच्चों को देना चाहिए, सारा टाइम बच्चों को देना चाहिए संडे वाले दिन, क्योंकि बच्चे इतने बिज़ी हो जाते हैं ना स्कूल में, फिर फिर उसके बाद कुरान की क्लासेस और ये सब कुछ होमवर्क में, और होमवर्क भी जो है ना सैटरडे को ही मैंने बच्चों को करवा लिया था। संडे सिर्फ मेरा और मेरे बच्चों का है। उसके बाद जो है ना रोटियां मैंने बना ली थी। रोटी को बिल्कुल बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है और बस हल्का हल्का उसको जो है ना सेक लगा देना, क्योंकि बाद में हम इसको आ, सारा कुछ डाल के भी फ्राई करेंगे। उसके बाद मैंने टमाटो सॉस बना लिया था और मायोनीज़ सॉस बना लिया था। उसमें मैंने क्या डाला था, टमाटो सॉस में डाला था केचप और काली मिर्चें और कुटी हुई मिर्चें और थोड़ा सा अदरक लहसुन का पेस्ट, और मायोनीज़ में मैंने डाला था थोड़ी सी हल्दी और थोड़ी सी काली मिर्चें और थोड़ी सी तीखी मिर्चें। अच्छा, उसके बाद जो है ना रैप्स जो है ना मैंने जैसे बना रही थी ना साथ साथ में एक पे, सॉरी <laughs> एक किचन टॉवल में जो है ना रखती जा रही थी क्योंकि उसकी वजह से ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट रहते हैं। मैंने आपको दिखाया कितने ज़्यादा सॉफ्ट थे। उसके बाद मैंने बेस लगा ली इनकी टमाटो सॉस के साथ। उसके बाद रख रही थी यहाँ पे मैं क्यूकम्बर जो मैंने स्लाइस किए हुए थे। उसके बाद चिकन डाल रही थी थोड़ा सा, जो चिकन मेरे पास पड़ा हुआ था ना बस उसी के साथ मैंने बना लिया और फिर नहीं मंगवाया। मैं जब भी चिकन आता है ना घर में तो मैं उसमें से बोनलेस निकाल लेती हूँ क्योंकि मुझे बच्चों के लिए कुछ ना कुछ बनाना पड़ता है, तो फिर इस तरह से मैं मैनेज कर लेती हूँ। ये थोड़ा सा थिक था सॉस, उसको मैंने पतला कर लिया पानी डाल के और फिर इसके अंदर लगा लिया। चले जी, मेरे जो रैप्स हैं ना वो इतने मज़े के बने थे, इतने मज़े, इतने क्रिस्पी बने थे। थोड़ा सा ऑयल लगा के अगर आप इसको फ्राई कर लेना तो बहुत ही मज़े के बने थे। सबसे पहले तो मैंने अम्मी को दिए और उन्होंने उनको बहुत पसंद आए, बहुत इंजॉय किया। उसके बाद मेरे मेरे बेटे ने और ये मेरे हस्बैंड के मामू का बेटा है, ये दोनों जो है ना बेस्ट फ्रेंड्स हैं। तो आज बर्थडे थी अब्दुल हादी की, तो वो फिर इधर ही रहा अब्दुल हादी के पास ही। और फिर जो है ना हम लोगों ने बैठ के खाया और बहुत ही मज़े का बना था, बहुत ज़्यादा मज़े का बना था। तो संडे स्पेशल बच्चों का लाज़मी बनाना चाहिए। अगर आप आउटिंग पे लेके जा रहे हैं तब भी, अगर आप घर पे हैं तो फिर भी बच्चों का संडे जो है ना स्पेशल बनाएं। बच्चों को याद रहे कि हमारी माएँ हमारे लिए कितना स्ट्रगल करती हैं, कितना हमारा ख्याल रखती हैं। बस यही कहूँगी कि अल्लाह ताला सबके रिज़्क में बरकत डालें। सब माँ की ख्वाहिश होती है अपने बच्चों को कुछ ना कुछ बना के देने की। अल्लाह ताला सबको इतनी हिम्मत दें, इतना सबको दें कि सब जो है ना अपने बच्चों की ख्वाहिशें पूरी कर सकें। आमीन सुम आमीन। अगर आपको मेरा vlog अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कर दें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और बेल आइकन को भी दबा दें ताकि आपके पास मेरी वीडियो सबसे पहले आए।
दुआओं में याद रखिएगा और अल्लाह हाफिज़।